नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में अनेक शब्दों के एक शब्दों से संबंधित अध्ययन सामग्री है। कुल नौ पृष्ठों का अध्ययन सामग्री है और घटना चक्र के purvavalokan से लिया गया है। RO ARO के लिए काफी महत्वपूर्ण है। आपको भी पता है दस नंबर का इससे मामला बनता है और ज़्यादा याद करने का मामला है, तो आप वीडियो को स्पीड करके जितना बार सुन सकते हैं सुनिए। पहला लाइन है, बिना हल जोते उगने वाली फसल अकृष्ट पच्चा कहलाती है। वह भूमि जो पहले ना जोती गई हो अकृष्ट पूर्वा कह-, कहलाता है। जो कुछ ना कहे या जो कहा ना जा सके उसे अकथ्य कहते हैं। जो घबराने वाला ना हो उसे अकातर कहते हैं। जो जोता बोया ना गया हो उसे अकृष्ट या अकृषित कहते हैं। वह सेना जिसमें बहुत से हाथी, घोड़े, रथ और पैदल सिपाही हो उसे अक्षौहिणी कहला कहते हैं। नेक्स्ट है, जो तर्क से सिद्ध न हो उसे अतर्क कहते हैं। अत्यंत सूक्ष्म या छोटा होने की शक्ति प्राप्त होना अनिमा कहलाता है। जैनों का सूर्यास्त से पहले होने वाला भोजन अथहु कहलाता है। पश्चिम दिशा जहां सूर्य अस्त होता है उसे अथमना कहते हैं। वह जिसने किसी से ऋण लिया हो उसे अधमर्ण कहते हैं। वह वस्तु जिस पर अधिकार जताया जाए उसे अधैर्यथ कह, कह, कहते हैं। नेक्स्ट है, जिसकी कीमत कम हो उसे अनधैर्य कहते हैं। जो बस में ना हो उसे अनायत कहते हैं। ऐसी प्रशंसा जिससे निंदा का भाव निकले उसे अप्रस्तुति कहते हैं। जिसे मारना उचित न हो या जिसे कोई मार न सके उसे अवध्य कहते हैं। वह बात या भाव जिसे प्रकट करने की इच्छा हो अभिप्रेत कहलाता है। निष्फल न होने वाला अमोघ कहलाता है। किसी के गुण को भी अवगुण समझना असूया कहलाता है। सबसे आगे रहने वाला अग्रणी कहलाता है। नेक्स्ट, जिसको न जीता जा सके उसके लिए शब्द अजेय है। जिसके बारे में कोई निश्चय न हो इसके लिए शब्द अनिश्चित है। जो अपने स्थान या स्थिति से अलग न किया जा सके या जो कभी च्युत न हो उसे अच्युत कहते हैं। जो अपनी बात से टले नहीं उसे अटल कहते हैं। जिसका निवारण न किया जा सके या जिसे करना आवश्यक हो उसे अनिवार्य कहते हैं। जो अनुग्रह या कृपा से युक्त हो उसे अनुग्रहित कहते हैं। नेक्स्ट है, पीछे पीछे चलने वाला अनुगामी कहलाता है। जो सबके मन की बात जानता हो उसे अंतर्यामी कहते हैं। जो कुछ नहीं जानता हो उसे अज्ञ या अज्ञानी कहते हैं। जो धन को व्यर्थ खर्च करता हो उसके लिए अपव्ययी शब्द का प्रयोग करते हैं। जो किसी पर अभियोग चला लगाए उसे अभियोगी कहते हैं। जो कम जानता हो उसे अल्पज्ञ कहते हैं। नेक्स्ट है, जो विधि या कानून के विरुद्ध हो उसे अवैध या गैर कानूनी कहते हैं। जो भला बुरा ना समझता हो या सोच समझकर काम ना करता हो उसे अविवेकी कहते हैं। जो शोक करने योग्य नहीं है अशोच्य होता है। जिसकी चिंता नहीं हो सकती या जिसका चिंतन न किया जा सके उसे अचिंतनीय या अचिंत्य कहते हैं। मैं फिर से बोलता हूं, जिसकी चिंता नहीं हो सकती या जिसकी जिसका चिंतन न किया जा सके उसे अचिंतनीय या अचिंत्य भी कहते हैं। नेक्स्ट है, जिसका उत्तर नहीं दिया गया हो उसे अनुत्तरित कहते हैं। वह स्त्री जिसका पति दूसरा विवाह कर ले उसे अध्यूढ़ा कहते हैं। फिर से बोल रहा हूं, अध्यूढ़ा किसे कहते हैं? वह स्त्री जिसका पति दूसरा विवाह कर ले। नेक्स्ट है, जिसे बुलाया ना गया हो उसे अनाहूत कहते हैं। परंपरा से चली आई हुई बात या कथा उसे अनुश्रुति कहते हैं। एक एक अक्षर तक अक्षरशः कहलाता है। जिस पर अभियोग लगाया गया हो उसे अभियुक्त कहते हैं। जिसके अंदर अर्थ भरा हो उसे अर्थ गर्भित कहा जाता है। जिसकी गिनती न हो सके उसे अनगिनत कहते हैं। जो शुद्ध न हो उसे अशुद्ध कहते हैं। जिसे पढ़ा ना जा सके उसे अपठ्य कहल, कहलाता है वह। नेक्स्ट है, जो प्रमाण द्वारा सिद्ध ना हो सके उसे अप्रमेय कहला कहते हैं। जिस जमीन में उत्पन्न करने की शक्ति नहीं है उसे अनुर्वरा, ऊसर या बंजर, ये तीनों शब्द इसके लिए प्रयोग होता है जिस जमीन में उत्पन्न करने की शक्ति नहीं हो। गुरु के निकट रहने वाला विद्यार्थी अंत्यवेशी अंत्यवासी कहलाता है। जो कम खाता हो उसे अल्पाहारी कह, कहते हैं और जिसकी तुलना न की जा सके उसे अतुलनीय कहते हैं। जिसकी दाढ़ी मूछ नहीं निकली हो उसे अजात समस्त्र कह, कहते हैं। फिर से मैं पढ़ता हूँ, अजात समस्त्र किसे कहते हैं? जिसकी दाढ़ी मूछ नहीं निकली हो। नेक्स्ट है, मृतक की अंतिम क्रिया अंत्येष्टि या श्राद्ध कहलाता है। जो परीक्षा में उत्तीर्ण न हो उसे अनुत्तीर्ण कहते हैं। जिसकी संख्या सीमित न हो उसे असंख्य कहते हैं। जो नष्ट हो सके उसे अनस्वर कहते हैं। जिसके पास घर न हो उसके लिए शब्द अनिकेत है। जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों उसे अर्पण या अपत कह, कहते हैं। अल्प वेतन पाने वाले को अल्प वेतन भोगी कहते हैं। जहां जाया ना जा सके उस स्थान को अगम्य कहा जाता है। नेक्स्ट है, अग्र या आगे की बात सोचने वाले को अग्रसोची कहते हैं। अध्ययन प्राप्त करने कराने वाले को अध्यापक कहते हैं। और जिसका दूसरा उपाय नहीं है उसे अन्योन्योपाय कहते हैं। अनन्योपाय, जिसका दूसरा उपाय नहीं है। जिसका अनुभव किया गया है उसे अनुभूत कहते हैं। नेक्स्ट क्या है, जिसका ज्ञान इंद्रियों के द्वारा ना हो, जो या इंद्रियों जो इंद्रियों द्वारा ना जाना जा सके उसे अगोचर या अतीन्द्रिय कहते हैं। मैं फिर से पढ़ता हूँ, जिसका ज्ञान इंद्रियों के द्वारा ना हो या जो इंद्रियों द्वारा ना जाना जा सके उसे अगोचर या अतीन्द्रिय कहते हैं। जिसकी आशा ना की जाए उसे अप्रत्याशित कहते हैं। जिसकी उपमा ना हो उसे अनुपम कहते हैं। जिसकी कल्पना ना की जा सके उसके लिए अकल्पनीय या कल्पनातीत जैसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। जिस हंसी से अट्टालिका तक हिल सके उसे अट्टहास कहते हैं। जिसकी सीमा ना हो उसे असीम कहते हैं। कभी नहीं मरने वाले को अमर कहते हैं। नेक्स्ट है, दोपहर के बाद का समय अपराह्न कहलाता है। बिना पलक गिराए या बिना पलक झपके, तो इसके लिए शब्द अनिमेष या अपलक या एकटक जैसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। जिसके माता पिता नहीं हैं उसे अनाथ कहा जाता है। वह यंत्र जो छोटी चीज को बड़ा दिखाता है उसे अनुवीक्षण कहते हैं। कई व्यक्तियों में से एक अनित्यम कहलाता है। काल से पहले आने वाला मृत्यु उसे अकाल मृत्यु कहते हैं। कहीं आसक्त न रहने वाला अनासक्त कह, कहलाता है। ज्यों का त्यों यानी अविकल कहलाता है। नेक्स्ट, जिस कल्पित पर्वत के पीछे सूर्य अस्त होता है उसे अस्ताचल कहते हैं। जिसके समान दूसरा नहीं है उसे अद्वितीय कहते हैं। जिसके पास कुछ भी नहीं हो उसे अकिंचन कहते हैं। जिसके कुल का पता ना हो उसे अज्ञात कुल कहते हैं। जिसके आने की तिथि मालूम ना हो उसे अतिथि कहा जाता है। जिसमें शक्ति नहीं है उसे आसक्त कहते हैं और जिसमें सामर्थ्य नहीं है उसे असमर्थ कहते हैं। जिसका जन्म पहले हुआ हो उसे अग्रज कहा जाता है और जिसका जन्म पीछे हुआ हो उसे अनुज कहा जाता है। नेक्स्ट है, जिसका मन कहीं और हो उसे अनमना या अन्य मनस्क कहते हैं। फिर से मैं पढ़ता हूँ, जिसका मन कहीं और हो उसे अनमना या अन्य मनस्क कह, कहते हैं। जिसका शत्रु जन्मा न तक न हो उसे अजात शत्रु कहते हैं। जिसे कभी भेदा ना जा सके उसे अभेद्य कहते हैं। अत्यधिक वर्षा होना अतिवृष्टि कहलाता है। वर्षा का ना होना अनावृष्टि कहलाता है। आत्मा और परमात्मा का द्वैत भाव न मानने वाला अद्वैतवादी कहलाता है। जिसके समान दूसरा नहीं है अथवा जिसका जोड़ा नहीं है उसे अनन्य कहते हैं। नेक्स्ट है, जो साधा ना जा सके उसके लिए शब्द है असाध्य। जो साधा ना जा सके या ठीक ना किया जा सके उसे असाध्य कहते हैं। जो वचन के द्वारा प्रकट करने योग्य न हो उसे अनिर्वचनीय कहला, कहलाता है वह। जो समय के अनुकूल न हो उसे असामयिक कहते हैं। जिसके समान कोई दूसरा भक्त न हो उसे अनन्य भक्त कह, कहते हैं। जो बिना वेतन के काम करता है उसे अवैतनिक कहते हैं। जो स्त्री अभिनय करती है उसे अभिनेत्री कहते हैं। नेक्स्ट है, जो पुरुष अभिनय करता है उसे अभिनेता कहते हैं। जो स्त्री सूर्य को भी न देख सके उसे असुर्य पस्या कहते हैं। जो जन्म नहीं लेता उसे अज या अजन्मा कहते हैं। जो जन्म नहीं लेती उसे अजा कहा जाता है। तो देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन हो सकता है। जो जन्म नहीं लेता है यानी पुरुष के बारे में है तो ये अज या अजन्मा कहलाता है। लेकिन जो जन्म नहीं लेती है यानी स्त्री के बारे में है तो अजा कहलाता है। नेक्स्ट है, जो नहीं हो सकता उसे असंभव कहते हैं। जो कार्य अवश्य होने वाला है उसे अवश्यम भावी कहते हैं। नेक्स्ट है, जो चलता नहीं उसे अचल कहते हैं। जो अल्प बोलता है उसे अल्पभाषी कहते हैं। जो मापा ना जा सके उसे अपरिमेय या अपरिमित कहा जाता है। जो अंडा से जन्म लेता है उसे अंडज कहते हैं। जो खाने योग्य नहीं हो उसे अखाद्य कहते हैं। जो नहीं आता है उसे अनागत कहते हैं। जो अल्प जानता है उसे अल्प अल्पज्ञ कहते हैं। जो भक्षण करने योग्य न हो उसे अभक्ष कहते हैं। तो सुनते सुनते ये गौर कीजिएगा कौन सा बार बार रिपीट हो रहा है। नेक्स्ट है, जो पहले कभी नहीं हुआ उसे अभूतपूर्व कहते हैं। जो पहले कभी नहीं सुना गया उसे अश्रुतपूर्व कहते हैं। तो जो पहले कभी नहीं हुआ उसे अभूतपूर्व, और जो कभी पहले सुना ही ना गया हो, गया हो उसे अश्रुतपूर्व कहते हैं। जो पहले कभी नहीं देखा गया उसे अदृष्टपूर्व कहते हैं। जो देखा नहीं जा सकता उसे अदृश्य कहते हैं। बढ़ा चढ़ाकर कही गई बात या उक्ति अतिशयोक्ति या अत्युक्ति कहलाती है। जो इस लोक में संभव नहीं है उसे अलौकिक कहते हैं। जो अनुकरण करने योग्य है उसे अनुकरणीय कहते हैं। जो सबसे आगे गिनाने योग्य हो उसे अग्रगण्य कहते हैं। नेक्स्ट है, जिसके पार न देखा जा सके उसे अपारदर्शी कहते हैं। जो ईश्वर में विश्वास करता है उसे आस्तिक कहते हैं। जहाजों को रात्रि में मार्ग दिखाने वाला प्रकाश स्तंभ आकाश द्वीप कहलाता है। तो आकाश द्वीप किसे कहते हैं? जहाजों को रात्रि में मार्ग दिखाने वाला प्रकाश स्तंभ होता है ये। जिसे शास्त्र का ज्ञान न हो उसे आगम रहित कहते हैं। वह जिसकी अब कामनाएं पूर्ण हो चुकी है उसे आप्त काम कहते हैं। छिपाने या ढकने का कार्य आविष्टन कहलाता है। वह जो किसी के बंधन का कारण हो उसे आश्रव कहते हैं। नेक्स्ट है, जो आया हो उसे आगत कहते हैं। जो अपनी हत्या करता है उसे आत्महत्या आत्मघाती कहलाते हैं। आत्महंता या आत्महाती घाती कहलाता है वो। मैं फिर से पढ़ता हूँ, जो अपनी हत्या करता है उसे आत्महंता या आत्मघाती कहते हैं। जो अपना है उसे आत्मीय कहते हैं। अग्नि से उत्पन्न या अग्नि सा या अग्नि से संबंध इसे आग्नेय कहते हैं। अपने ऊपर निर्भर रहने वाले को आत्मनिर्भर कहते हैं। जीवन भर को आजीवन कहते हैं और तत्काल कविता रचने वाले को आशु कवि कह-, कहते हैं। नेक्स्ट है, जिसकी बाहें यानी जिसकी बाहें जानू तक पहुंची हो, जानू बोलते हैं घुटने को, तो जिसकी बाहें घुटने तक पहुंची हो उसे अजान बाहु कहते हैं, अजानु बाहु कहते हैं। नेक्स्ट है, आलोचना करने वाला आलोचक कहलाता है। वह स्त्री जिसका पति परदेश से आ, आ गया हो उसे आगत पतिका कहते हैं। फिर से पढ़ रहा हूँ, वह स्त्री जिसका पति परदेश से आ गया हो उसे आगत पतिका कहते हैं। नेक्स्ट है, सेतुबंध से हिमालय पर्वत तक क्या कहलाता है? आसेतु हिमालय। फिर से पढ़ रहा हूँ, सेतुबंध से हिमालय पर्वत तक को आसेतु हिमालय कहते हैं। बालक से वृद्ध तक सभी आबाल वृद्ध कहलाता है और आशा से अतीत के लिए आशातीत जैसे शब्दों का प्रयोग होता है। देवता को दिखाया जाने वाला दीपक आरती कहलाता है। जो किसी के निमंत्रण पर आया हो उसे आमंत्रित, आमंत्रित कहते हैं। पद से मस्तक तक के को अपाद मस्तक कहते हैं और ऋषि का कहा हुआ वचन आर्ष वचन कहलाता है। मैं फिर से बोल रहा हूं, आर्ष वचन किसे कहा जाता है? ऋषि का कहा हुआ वचन। नेक्स्ट है, वह जिस पर हमला किया गया हो उसे आक्रांत कहते हैं, यानी जिस पर हमला किया गया हो उसे आक्रांत कहते हैं और जो हमला, हमला करे उसे क्या कहेंगे? तो आक्रांता कहेंगे। आदि से अंत तक अद्योपांत कहलाता है, आदि और अंत अद्यांत कहलाता है। जो मृत्यु के समीप हो उसे आसान्य मृत्यु या मरणासन कहते हैं। धरती और स्वर्ग के बीच का स्थान अंतरिक्ष कहलाता है। महल के अंदर का निवास अंतःपुर कहलाता है। जिसका जन्म निम्न जाति में हुआ हो उसे अंत्यज कहते हैं और जो अंग से उत्पन्न हो उसे अंगज कहा जाता है। नेक्स्ट है, हाथ जोड़कर प्रणाम की मुद्रा अंजलिबद्ध कहलाता है और एक कथा या निबंध के बीच आने वाली कहानी उसे अंतः कथा कह, कहते हैं। दो घटनाओं या कालों के बीच अंतःकालीन शब्द जैसे शब्दों का प्रयोग करते हैं और अपने आप मन में होने वाली प्रेरणा को अंतः प्रेरणा कहते हैं। अंत या नाश करने वाला अंतक कहलाता है। पृथ्वी का वह भाग जो दूर तक समुद्र में चला गया हो उसे अंतरीप कहते हैं। जो किसी संपत्ति आदि में अंश का हकदार हो उसे अंश भाजन कहते हैं। ताजिया रखने की जगह को इमाम बाड़ा कहते हैं। तो याद रखना है इलाहा ये लखनऊ का इमाम बाड़ा, तो मतलब ताजिया रखने की जगह है वो। नेक्स्ट है, कोई काम करने के लिए मन में होने वाला विचार या उद्देश्य उसे इप्सा कहते हैं और पूरब और उत्तर के बीच की दिशा को ईशान कहा जाता है। किसी के खाने से बचा हुआ जो मतलब खाने से बचा हुआ जो जूठा होता है उसे उच्छिष्ट कहते हैं। अच्छा, ऊपर जो एक आया था पूरब और उत्तर के बीच की दिशा जिसे ईशान कहते हैं, तो ईशान का विलोम शब्द क्या होता है? पिछले वीडियो में हमने देखा, तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा ईशान का विलोम शब्द। नेक्स्ट है, ऋण देने वाला व्यक्ति उत्तमर्ण कहलाता है। पर्वत के पास की भूमि या पर्वत के नीचे तलहटी की भूमि को उपत्यका कहा जाता है। नेक्स्ट है, वह सामग्री जिससे कोई पदार्थ बने उसे उपादान कहते हैं। जिसने ऋण चुका दिया हो उसे उऋण्य कहते हैं और जो धरती फोड़कर जन जन्मता है उसे उद्भिज कहा जाता है। जिसमें खूब उपज होती हो उसे उर्वर या उपजाऊ कहते हैं। जिस कल्पित पर्वत से सूर्य का उदय होता है उसे उदयाचल कहते हैं। नेक्स्ट है, दूसरों पर दूसरों का उपकार करने वाला उपकारी कहलाता है। जिसकी उपासना की जाती है उसे उपास्य कह, कहते हैं। जो उपासना करता है उसे उपासक कहते हैं। तो जिसकी उपासना की जाती है जैसे भगवान की, तो उसे उपास्य कहते हैं और जो उपासना करता है उसे उपासक कहते हैं। उर यानी उर का मतलब छाती होता है, तो उर के बल चलने वाला उरक कहलाता है। जो ऊपर कहा गया हो उसे उपयुक्त कहते हैं। जिस जमीन में उत्पन्न करने की शक्ति है उसे उर्वर उसे उर्वरा कहते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट है, जिसका मन उदार हो उसे उदार मना कहते हैं। जिसकी उपमा दी जा सके उसे उपमेय कहा जाता है। जिससे उपमा दी जाए उसे उपमान कहते हैं। जो उद्धार करता है उसे उद्धारक कहते हैं। जिसका चित्त एक विषय में लगा हो उसके लिए शब्द एकाग्र चित्त है। जैसे एग्जाम निकालना हो तो उसे एकाग्र चित्त होना ही होगा, क्योंकि एक विषय में उसको अपना चित्त लगाना होगा, दिमाग लगाना होगा। नेक्स्ट है, जो दिन में एक बार भोजन करता है उसे एकाहारी कहते हैं। जिस पर दूसरे का अधिकार ना हो उसे एकाधिकार कहते हैं। जो इच्छा के अधीन है उसे ऐच्छिक या इच्छाधीन कहते हैं। जो इतिहास से संबंध रखता है उसे ऐतिहासिक कहते हैं। सुंदर जांघों वाली या हाथी की सूंड के समान जांघ वाली को करभोरू कहते हैं। नेक्स्ट है, पूर्व जन्म में किए हुए कर्मों का फल कर्म विपाक कहलाता है। जो कहने योग्य है उसे कथ्य या कथनीय कहते हैं। अच्छा, जो कहने योग्य नहीं है उसे क्या कहेंगे? अकथ्य या अकथनीय कहते हैं। कर्म में बाधा डालने वाले को कर्मोपाक कर्मोपघात कह, कहते हैं और जो कहा गया है उसे कथित कहते हैं। जो कर्तव्य से च्युत हो हो गया है उसे कर्तव्यच्युत कहते हैं। जो पुरुष कविता लिखता है उसे कवि कहते हैं और जो कला जानता है उसे कलाविद या कलाकार कहते हैं। नेक्स्ट है, जो स्त्री कविता लिखती है उसे कवित्री कहते हैं। जो कष्ट सहन कर सके उसे कष्ट सहिष्णु कहते हैं। जो कानों को सुनने में कटु लगे उसे कर्ण कटु कहते हैं। जो कल्पना से परे या अती अतीत हो, जो कल्पना से परे हो उसे कल्पनातीत कहते हैं। जहाँ मुर्दे गाड़े जाते हैं उसे कब्रगाह या समाधि भूमि कहते हैं। कष्ट से साध्य होने वाला कष्ट साध्य कहलाता है। कुछ समय के लिए नियुक्त अधिकारी को कार्यवाहक कहते हैं। नेक्स्ट है, जिस स्त्री के एक ही संतान होकर फिर कोई संतान ना हो उसे काक बंध्या कहते हैं। तो ये सब देखिए डिसाइडिंग है, मतलब और सब सब लोग जानेगा, लेकिन ये सब आसान भी है और डिसाइडिंग भी है सिलेक्शन के लिए। तो जिस स्त्री के एक ही संतान होकर फिर कोई संतान ना हो उसे काक बंध्या कहते हैं। जो पुरुष कायर या कुत्सित है उसे कापुरुष कहते हैं। किसी वस्तु को देखने की बलवती इच्छा कौतूहल कहलाता है। कुश के अग्र के समान तीक्ष्ण बुद्धि वाला कुशाग्र बुद्धि कहलाता है। कुरकुर शब्द करता हुआ चलने वाला उसे कुरंग कहते हैं। केवल पेट भरने वाले को कुक्षिभर कहते हैं। ये भी डिसाइडिंग है। केवल पेट भरने वाले को क्या कहते हैं? कुक्षिभर। नेक्स्ट है, धन देने वाला देवता या व्यक्ति कुबेर या धनद कहलाता है। कुंती का पुत्र कौंतेय कहलाया। जो बात पूर्व काल से लोगों में कह सुनकर प्रचलित है उसे किंवदंती या जनश्रुति कहते हैं। नेक्स्ट है, क्रम के अनुसार, जैसे वाक्य के लिए शब्द है क्रमानुसार, जो यह समझ नहीं पाए कि क्या करे या क्या ना करे उसे किं कर्तव्यम विमूढ़ कहते हैं। किम कर्तव्यम विमूढ़ किसके लिए शब्द होता है यूज? जो यह समझ नहीं पाए कि क्या करे क्या ना करे, तो किम कर्तव्यम विमूढ़ वाली स्थिति हम लोग के जीवन में भी आती है। जिस जिसे खरीद या मोल लिया गया हो उसे क्रीत कहते हैं। फिर से बोल रहा हूँ, ये भी डिसाइडिंग है। जिसे खरीद या मोल लिया गया हो, जिसे खरीद कर लिया गया हो या मोल लिया गया हो उसे क्रीत कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, जिसे बाहरी जगत का ज्ञान न हो उसे कूप मंडूक कहते हैं। जिसका जन्म उच्च कुल में हुआ हो या जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो उसे कुलीन या अभिजात कहते हैं। जो किए हुए उपकार को मानता है उसे कृतज्ञ कहते हैं। जो किए हुए उपकार को नहीं मानता है उसे कृतघ्न कहते हैं। तो इसीलिए कृतज्ञ का विलोम शब्द हो जाता है कृतघ्न। हमने पिछले वीडियो में देखा था, फिर से बोल देता हूँ, जो किए हुए उपकार को मानता है उसे कृतज्ञ कहते हैं और जो किए हुए उपकार को नहीं मानता है उसे कृतघ्न कहते हैं। नेक्स्ट है, जिसका कार्य सिद्ध हो चुका है उसे क्या कहेंगे? उसे कृत्य कार्य कहेंगे। कार्य संपन्न होने पर जो अत्यंत प्रसन्न हो उसे कृत्य कित कृत कृत्य कहते हैं। फिर से पढ़ूं क्या? कार्य संपन्न होने पर जो अत्यंत प्रसन्न हो उसे कृत कृत्य कहते हैं। नेक्स्ट है, जो सब शास्त्र पढ़ चुका हो उसे कृतागम कहते हैं। जो करने करने योग्य व न करने योग्य कर्म है उसे कृत्याकृत्य कहते हैं। कांटों से भरा हुआ उस उसके लिए शब्द है कंटकार किरण। फिर से पढ़ रहा हूं, कांटों से भरा हुआ जैसे वाक्यों के लिए शब्द है कंटकाकीर्ण। नेक्स्ट है, जिसके सिर पर बाल ना उगे उसे खलवाट कहते हैं। तो जिस मतलब गंजे को खलवाट कहते हैं, जिसके सिर पे बाल ना उगे उसे खलवाट कहेंगे। नेक्स्ट है, जिसके घरवार ना हो उसे खाना बदोश या बेघरवार कहते हैं। जो हमेशा खड्ग हाथ में लिए रहता है उसे खड्ग हस्त कहते हैं। जो खाने योग्य हो उसे खाद्य कहेंगे। खेलने वाले को खिलाड़ी कहते हैं। जो नभ में चलता है उसे खेचर कहते हैं। गांडीव को धारण करने वाला गांडीवधारी कहलाता है, जैसे कि अर्जुन। नेक्स्ट, जो इंद्रियों के ज्ञान से परे हो उसे गोतीय या इंद्रियातीत कहते हैं। गृह बसाकर रहने वाले को गृहस्थ कहा जाता है और हाथी के समान मंद गति से चलने वाली स्त्री गजगामिनी कहलाती है। नेक्स्ट है, गगन को चूमने वाला गगनचुंबी कहलाता है। गंगा का पुत्र गांगेय कहलाता है। रात और संध्या के बीच की बेला गोधुली कहलाता है और गंगा में रहने वाला अथवा ग्राम से संबंध इसे ग्रामीण कहते हैं। नेक्स्ट है, वह काव्य ग्रंथ जिसमें गाने योग्य गीत हो उसे गीति काव्य कहते हैं। वह रूपक जिसमें गद्य कम और पद्य अधिक हो उसे गीति रूपक कहते हैं। मैं फिर से कह रहा हूं, वह रूपक जिसमें गद्य कम पद्य अधिक हो उसे गीति रूपक कहते हैं। जिसके अंग प्रत्यंग गल गए हों उसे गलितांग कहते हैं। पंजाबी भाषा की लिपि को गुरुमुखी कहते हैं। जो गाने योग्य हो उसे गेय कहते हैं। गुरु की हत्या करने वाला मनुष्य गुरुघ्न कहलाता है। फिर से पढ़ रहा हूं, गुरु की हत्या करने वाला मनुष्य गुरुघ्न कहलाता है। नेक्स्ट, स्वयं गुरु बनकर दूसरों से अपनी पूजा कराना गुरु गुरुडम कहलाता है। फिर से पढ़ रहा हूं, ये बड़ा डिसाइडिंग हो सकता है अगर आ जाए तो। स्वयं गुरु बनकर दूसरों से अपनी पूजा कराना इसे गुरुडम कहते हैं। नेक्स्ट है, बादल के समान श्याम उसे घनश्याम कहते हैं। घास खोदकर जीवन निर्वाह करने वाला घसियारा कहलाता है। जिसके सिर पर चंद्रकला हो या जिसके सिर पर चंद्रमा हो उसे चंद्रचूड़ या चंद्रशेखर कहते हैं। जिस पर चिन्ह लगाया गया हो उसे चिन्हित कहते हैं। जो चर्चा का विषय हो उसे चर्चित कहते हैं। नेक्स्ट है, जिसकी भुजा जिसकी चार भुजाएं हों उसके लिए शब्द है चतुर्भुज। करने की इच्छा के लिए शब्द है चिकित्सा, और तो ये भी ध्यान रखने योग्य है। देखिए, करने की इच्छा रखने वाले के लिए शब्द है चिकित्सा, और चार राहों के मिलने का स्थान चौराहा कहलाता है। नेक्स्ट है, जहां अनेक प्रकार के पशु पक्षी रखे जाते हैं उसे चिड़ियाघर या चिड़ियाखाना कहते हैं। चार वेदों को जानने वाला चतुर्वेदी कहलाता है। जिसके चार पद हैं उसे चतुष्पद कहते हैं। जिसके पानी में चक्र हो उसे चक्रपाणी कहते हैं। चक्र को धारण करने वाला व्यक्ति चक्रधारी कहलाता है। गद्य पद्य मिश्रित काव्य को चंपू काव्य कहते हैं। मैं फिर से पढ़ रहा हूं, गद्य पद्य मिश्रित काव्य को चंपू काव्य कहते हैं। नेक्स्ट, जो दूसरों में केवल दोषों को ही खोजता है उसे छिद्रान्वेषी कहते हैं। तो वैसे व्यक्ति जो सिर्फ दूसरे में सिर्फ और सिर्फ गलतियां ढूंढे उसे छिद्रान्वेषी कहते हैं। तो इस शब्दों का प्रयोग आसपास करने से और अच्छे से याद रहेगा। जिसका जन्म जल में हुआ हो उसे जलज या कमल कहेंगे। जो जन्म से ही अंधा है उसे जन्मांध कहते हैं। इंद्रियों को जीतने वालों के लिए शब्द जितेंद्रिय हैं और जठर या पेट की अग्नि को जठराग्नि कहते हैं। जान से मारने की इच्छा रखने वाले को जिघांसा कहते हैं। फिर से बोल रहा हूँ, जान से मारने वाले की इच्छा रखने को जिघांसा कह, कहते हैं। जीतने की इच्छा जिज्ञासा कहलाता है और जानने की इच्छा जिज्ञासा कहलाता है। जो जल में चलने फिरने वाला हो उसे जलचर कहेंगे। जो जीना चाहता है उसे जिजीविषु कहेंगे। जिजीविषु उसे कहेंगे जो जीने की इच्छा रखता है। नेक्स्ट है, जो जरायु से जन्म लेता हो यानी गर्भ की थैली से जन्म लेता हो उसे जरायुज कहते हैं। जो जानना चाहता है उसे जिज्ञासु कहेंगे। जो यान जल में चलता है उसे जलयान कहेंगे और जिंदा रहे या जीने की इच्छा है तो उसे जिजीविषा कहते हैं। जिजीविषा, जिंदा रहने या जीने की इच्छा को जिजीविषा कहते हैं। जिसके पास अपार धन संपत्ति हो उसे टकैत कहेंगे। टकैत बोल रहा हूं और कुछ नहीं। तो जिसके पास अपार धन संपत्ति हो उसे टकैत कहेंगे। वह साधना जिसके द्वारा तत्व ज्ञान प्राप्त हो उसे तत्व बोधनी कहेंगे। जिसका तेज नष्ट हो गया हो उसे तेजोहम या श्रीहत कहेंगे। वेगपूर्वक गमन करने वाले को तुरंग कहते हैं और तुलना करने योग्य को तुलनीय कहा जाता है। तैरने की इच्छा रखने तैरने की इच्छा रखने वाले को तितिर्सा कहते हैं। फिर से बोल रहा हूं, तैरने की इच्छा जिसके पास है उसे क्या कहेंगे? तितिर्सा। नेक्स्ट है, जो तर्कशास्त्र जानता हो उसे तार्किक या तर्कशास्त्री कहेंगे। वह पुत्र जो शास्त्र या विधि द्वारा अपनाया गया हो उसे दत्तक कहते हैं। जिसने अपने प्राण उत्सर्ग किए हो तो दत्त प्राण कहलाता है और जिसे अभय दान या सहारा दिया गया हो उसे दत्त हस्त कहते हैं। जिसे पकड़ना कठिन हो उसे दूधर कहलाता है। फिर से पढ़ रहा हूं, दुधर किसे कहेंगे? जिसे पकड़ना कठिन हो। नेक्स्ट है, पहले या एक बार कही हुई बात फिर से कहना उसे द्विरुक्ति कहते हैं। जिसे कठिनाई से जाना जा सके उसे दुर्गेय कहेंगे। जो देने योग्य है उसे देय कहा जाता है। हिंदी की लिपि को देवनागरी कहते हैं। दाव या जंगल की अग्नि को दावाग्नि कहते हैं और जो कठिनाई से समझ में आता है या फिर जो शीघ्र समझ में न आए उसे दुर्बोध कहा जाता है।
नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, वह मार्ग जो चलने में कठिन कठिनाई पैदा करता है या जहां पहुंचना कठिन हो उसे दुर्गम कहेंगे। दोनों पक्षों की भाषा समझने वाले को दुभाषिया कहते हैं और दीक्षा या शिक्षा के समाप्ति पर दिया जाने वाला जो उपदेश होता है उसे दीक्षांत भाषण कहते हैं। पुत्री का पुत्र दौहित्र कहलाता है, पुत्री की पुत्री दौहित्री कहलाती है। अब यहाँ कंफ्यूजन हो सकता है, इसको एक बार फिर से देख लेते हैं। पुत्री का अगर पुत्र है तो उसे दौहित्र कहेंगे, यानी कि पुत्री का पुत्र मतलब नाती, और पुत्री की अगर पुत्री है यानी नातिनी है तो उसे दौहित्री कहते हैं। दिन के बाद दिन उसे दिनानुदिनी दिनानुदिन कहते हैं और दो पैरों पर दो पदों वाला जो होता है या दो पैरों वाला उसे द्विपद कहते हैं। जिस स्त्री का भाग्य खराब हो उसे दुर्भागा कहते हैं और जिसका जन्म द्वीप में हुआ हो उसे द्वैपायन कहला कहते हैं। देखने की इच्छा रखने वाले को दिदीक्षा कहलाता है और देने की इच्छा वाले व्यक्ति को दित्सा कहते हैं और दूर तक देखने वाला दूरदर्शी कहलाता है। मैं फिर से पढ़ देता हूँ, द से इतने बहुत सारे हैं। जिसका जन्म द्वीप में हुआ हो उसे द्वैपायन, देखने की इच्छा वाले को दी दीक्षा और देने की इच्छा को दित्सा कहलाता है और दूर तक देखने वाला दूरदर्शी कहलाता है। नेक्स्ट है, दो वेदों को जानने वाला द्विवेदी कहलाता है। अच्छा, अभी हमने एक पढ़ा था, चार वेदों को जानने वाला चतुर्वेदी कहलाता है। जो दमन योग्य हो उसे दमनीय कहते हैं, जिसको लांघना कठिन हो उसे दुर्लघ्न कहते हैं, जो देखने वाला है उसे दर्शक कहते हैं, जो केवल दूध पीता है उसे दुग्धाधारी कहते हैं, दुग्धाधारी। जिसे कठिनाई से भेदा जा सके उसे दुर्भेद्य कहते हैं, जिसका दमन कठिन हो उसे दुर्दम कहते हैं, जिस समय मुश्किल से भिक्षा मिलती है उसे दुर्भिक्ष कहते हैं, जिसने किसी विषय में चित्त लगा दिया है उसे दत्त चित्त कहते हैं। नेक्स्ट, जिसके दस आनन हो उसे दसानन जैसे कि रावण को कहते हैं, जो कठिनाई से पचता है उसे दुष्पाच्य कहते हैं, जो बड़े कष्ट से निवारित किया जा सके उसे दुर्निवार कहते हैं, जो द्वार की रक्षा करता है उसे द्वारपाल कहा जाता है, जिसे बस में करना कठिन है उसे दुर्धर्ष कहते हैं, जो विलंब से काम करे उसे दीर्घसूत्री कहा जाता है, जो आसानी से उपलब्ध ना हो या जो कठिनाई से मिलता हो उसे दुर्लभ कहते हैं। तेज चलने वाले को द्रुतगामी कहा जाता है, वह यंत्र जिससे दूर की वस्तु पास नजर आए उसे दूरबीन कहते हैं। नेक्स्ट है, बुरा आचरण करने वाला दुराचारी या कदाचारी कहलाता है, जिसके चित्त में दृढ़ निश्चय हो उसे दृढ़ निश्चयी कहते हैं। दशरथ का पुत्र दस दासरथी कहलाता है, जो कठिनाई से साधा जा सके उसे दुस्साध्य कहते हैं, जो दो बार जन्म लेने वाला है उसे द्विज कहते हैं, जो देखने योग्य है उसे दृष्टव्य या दर्शनीय कहा जाता है। अनुचित बात के लिए आग्रह दुराग्रह कहलाता है और अपने धर्म से गिरा हुआ धर्मच्युत कहलाता है। नेक्स्ट है, जो धर्मा धर्माचरण करता है, मतलब जो धर्म के हिसाब से आचरण करता है उसे धर्म धर्मात्मा कहते हैं। दौड़ने वाला व्यक्ति धावक कहलाता है, धनुष धारण करने वाला धनुर्धर कहलाता है। किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु धरोहर या थाती या अमानत कहलाता है। जो धीरज धारण करता है उसे धीर या धैर्यवान कहते हैं। श्रेष्ठ गुणों से संपन्न सूरवीर नायक को धीरोदात्त कहते हैं। सूरवीर किंतु अभिमानी नायक को धीरोदात्त कह, कह, कहते हैं। नेक्स्ट है, ध्यान देने योग्य जो चीज़ें हैं उसे ध्यातव्य कहते हैं। ऋण न चुकाने वाला नादिहंद कहलाता है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, ऋण न चुकाने वाला नादिहंद कहलाता है। जिसके शरीर पर आघात न हो उसे नास नासे तुद कहते हैं। फिर से पढ़ रहा हूँ, जिसके शरीर पर आघात न हो उसे नासे तुद कहते हैं। जो बड़ों का आदर करना ना जानता हो उसे निरीश कहते हैं। जिसका कोई उद्देश्य न हो उसे निरुद्देश्य कहते हैं। जिसके हाथ में कोई उद्यम या काम न हो उसे निरुद्यम कहते हैं। जिसके मन में मत्सर या ईर्ष्या न हो उसके लिए शब्द है निर्मत्सर। नेक्स्ट है, जिसके अवयव न हो उसे निरवय निरवयव कहते हैं। जिस काम के लिए धन न दिया जाए उसे निःशुल्क कहा जाता है। जिसके संतान ना हो उसे निसंतान कहते हैं। जिसको कोई इच्छा या स्पृहा ना हो उसे निष्पृह कहते हैं। तो इच्छा के लिए शब्द स्पृहा भी होता है। अर्धरात्रि का समय निशीथ कहलाता है। रंगमंच पर पर्दे के पीछे का स्थान नेपथ्य कहलाता है। आजीवन ब्रह्मचर्य का व्रत लेने वाला नौष्ठिक कहलाता है। तो आजीवन जो व्यक्ति ब्रह्मचर्य का व्रत ले ले उसे नौष्ठिक कहते हैं। नेक्स्ट है, जिसका उदय हाल में हुआ हो उसे नवोदित कहते हैं। जिसकी कोई अवधि निश्चित ना हो उसके लिए सब निरावधि का यूज होता है। और जिसमें हानि या अनर्थ का डर ना हो उसे निरापद कहते हैं। जिसमें जीव अर्थात जीवन ना हो उसे निर्जीव कहेंगे। जहां एक भी मनुष्य ना हो उसे निर्जन कहा जाता है। नेक्स्ट, अच्छा, जहां एक भी मनुष्य ना हो उसे निर्जन कहेंगे या, अच्छा नेक्स्ट है अब ये, नई ब्याही वधू या जिस स्त्री का विवाह अभी हुआ है उसे नववधू या नवोढ़ा कहते हैं। जिसका उत्साह नष्ट हो गया हो उसे निरुत्साह कहेंगे। जो नीति का विशेष ज्ञाता है उसे नीतिज्ञ कहेंगे। जिसका कहीं आश्रय नहीं हो उसे निराश्रय कहा जाता है। जिसको लज्जा नहीं हो उसे निर्लज कहेंगे। जिसका कंठ नीला हो उसे नीलकंठ कहा जाता है, जैसे कि भोले बाबा शंकर जी। नेक्स्ट, जिसका कोई सहायक ना हो उसे निस्सहाय कहा जाता है। जिसके कुछ खाया पी, जिसने कुछ खाया पिया ना हो उसे निराहार कहेंगे। जो इंद्रिय रहित हो उसे निर, निरिंद्रिय कहते हैं। और जिसमें कोई विवाद ना हो उसे निर्विवाद कहा जाता है। जिसकी कोई कामना हो उसे निष्काम कहते हैं। जिसकी कोई कामना नहीं हो उसे निष्काम कहते हैं। और नगर में रहने वाला नागरिक कहलाता है। जो बिना किसी विरोध के चुना गया हो उसे निर्विरोध कहते हैं। पांच पेज हो गया है, चार पेज और है। वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो बोरिंग हो जाएगा, इसलिए छोड़ देता हूँ यहीं पर। नेक्स्ट वीडियो में इसके और सारे पार्ट को देख लेंगे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू. सुधार की संभावना पर जरूर बात बताइए।